से बरसात का पानी एसिडिक हो सकता है सल्फूरिक एसिड मेंली बिजली घरों में कोईले और तेल के जलने से बनता है जबकि नाइट्रिक एसिड हमारे मोटर वियेकल के एक्जॉस्ट पाइप से उत्पन होता है सबसे पहले ये समझना महत्वपून है कि बारिश नैचुरली थोड़ी एसिडिक होती है जमीन पर गिरते समय बारिश वातावरन से कार्बन डाय ऑक्साइड को डिसॉल्व करके कार्बोनिक एसिड बनाती है एक वीक एसिड जो प्राकृतिक बारिश के पानी का पी एच सिक्स बना देता है जब हम फॉसिल फ्यूल्स को जलाते हैं तब बहुत स्ट्रॉंग एसिड बारिश के पानी में मिलते हैं और एसिड ड्रेन बनती है जिसका पी एच तीन तक पहुँच जाता है जब पी एच छे से तीन में बदलता है तो आपको क्या लगता है कि एसिड डिटी कितनी बढ़ जाती है दो गुनी, तीन गुनी, दस गुनी या एक हजार गुनी वीडियो को रोकिए और सोचिए ये याद रखिए कि पी एच में होने वाले हर एक चेंज पर एसिडिटी में दस गुना चेंज होता है तो छे से तीन में बदलने पर वो दस इंटू दस इंटू दस यानी एक हजार गुना अधिक एसिडिक होगी चलिए, पहले सल्फियूरिक एसिड लेते हैं पौधों को बढ़ने के लिए थोड़े सल्फर के आवशकता होती है वे इसे सल्फेट से प्राप्ट करते हैं उधारन के लिए पूटेशियम सल्फेट जो नेचरली मिट्टी में पाया जाता है सल्फेट्स पौधों की जड़ों द्वारा लिये जाते हैं और पत्तियों के प्रोटीन्स में इस्थित कार्बन एटम्स इनके सलफर एटम्स से बॉंड्स बनाते हैं। जब पौधे मर जाते हैं और लाखों सालों के अंतराल में कोईले और तेल के रूप में बदलते हैं, वीडियो को रोकिये और सोचिये जब कोईला जलता है तो सल्फर और कार्बन एटम्स हवा में उपस्थित ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाते हैं और कार्बन डायोकसाइड और सल्फर डायोकसाइड के रूप में वातावरण में रिलीज होते हैं सनलाइट की उपस्थिती में एक फोटो केमिकल रियक्शन होती है जहां सल्फर डायोकसाइड सल्फर ट्रायोकसाइड बनाने के लिए एक और ऑक्सीजन के साथ रियक्ट करती है ये बारिश के पानी में डिजॉल्व होकर सल्फियूरिक एसिड बनाती है अब सूचे कि नाइट्रिक एसिड बारिश में कैसे आता होगा हमारे मोटर वियकल के सिलिंडर्ज में हाई टेंपरिचर की कंडिशन्स में हवा में उपस्थित नाइट्रोजन और ऑक्सीजन कुछ मात्रा में रियक्ट कर सकती है यह याद रखें कि फ्यूल जलाने के लिए काम में ली गई हवा में लगबग 80% नाइट्रोजन होती है इसलिए वियकल से निकलने वाली गैसेज में कम लेकिन प्रभावी मात्रा में नाइट्रोजन ऑक्साइड्स होती है जब nitrogen की oxides हवा में होती है तो वे oxygen के साथ react करती है जैसे हमने sulfur dioxide के साथ देखा था और बारिश के पानी में dissolve होकर ये nitric acid बनाती है यदि बारिश चूने के पत्थर वाली मिट्टी पर गिरती है जो कि alkaline होती है तो acidity को neutralize किया जा सकता है हलांकि यदि बारिश neutral या acidic soil या वनस्पती पर गिरती है तो ये काफी नुकसान पहुचा सकती है अब ये acidity जीवित जीवों के लिए हानिकारक क्यों है वेल जीवित चीजें acidic conditions में अच्छी तरह से नहीं बढ़ पाती और इसे demonstrate करना आसान है ब्रेड की एक slice विनेगर में और दूसरी शुद पानी में डूबोई है थोड़ी देर के लिए उन्हें खुला छोड़ दीजे और फिर उन्हें कवर करके एक सपताह के लिए छोड़ दीजे आप पाएंगे कि विनेगर में डूबी हुई bread पर fungus नहीं जमी है जबकि दूसरी bread पर जमी है वास्तव में हम pickling नामक एक process में भोजन को सुरक्षित रखने के लिए विनेगर का यूज करते हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि कुछ enzymes जो growth के लिए महत्वपूर होते हैं acidic conditions में काम नहीं कर पाते दूसरी main problem soil यानि मिट्टी में है जहां naturally मिलने वाले toxic metals जैसे की aluminum insoluble है और इसलिए neutral soil के लिए हानिकारक नहीं है ये acidic soil में soluble हो जाते हैं अब ये GB चीज़ों में पहुँचकर zinc और iron जैसे जरूरी metals का इस्थान ले लेते हैं इसके अलावा acid drain में मौझूद hydrogen ions जरूरी metal ions को replace कर देते हैं जैसे की potassium, magnesium और calcium जो आम तोर पर clay soil में रहते हैं इसके कारण ये जरूरी metals पौधों की जड़ों से दूर बह कर नीचे की ओर चले जाते हैं तो आपने देखा कि dissolved carbon dioxide के कारण सामान ने बारिश थोड़ी acidic होती है लेकिन acid drain में sulfuric और nitric acid होता है जिससे बारिश एक हजार गुना ज्यादा acidic और कई जीविच चीजों के लिए खतरनाक हो जाती है sulfuric acid sulfur yugth fossil fuels के जलने से उतपन होता है petrol और diesel engines के cylinders में उच्च तापमान की conditions में atmospheric oxygen और nitrogen की reaction से nitric acid उतपन होता है